नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की क्लास बहुत ही खास होने वाली है। आज की क्लास में आपको ऐसे इंग्लिश वर्ड्स बताने वाला हूं जिसकी मीनिंग एक से ज़्यादा है। जी हाँ, एक वर्ड, एक वर्ड है इंग्लिश की, लेकिन उसकी मीनिंग बहुत सारे हैं, दो या दो से ज़्यादा आपको आज यहाँ पे बताने वाला हूँ वर्ड मीनिंग। तो चलिए देखते हैं, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं और हमेशा यूज़ भी होते हैं और आप कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि सर इसका मतलब तो ये होता है, फिर आप बोलते हैं अच्छा सर इसका मतलब ये भी होता है। ऐसे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है ना, क्योंकि आप लोग कभी कुछ सुने रहते हैं, कभी कुछ सुने रहते हैं। तो आज आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी कि इन वर्ड्स जो है इंग्लिश वर्ड्स है उनके मीनिंग कौन-कौन से होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो वर्ड है, जो शब्द है अंग्रेजी का, वो है एड्रेस। अब ये एड्रेस भी पढ़ते हैं, उसे एड्रेस भी पढ़ते हैं, ए है ना, ऐसे एड्रेस भी पढ़ते हैं। तो पहले देखिए एड्रेस यानी क्या होता है, पता किसी का, बोलते हैं ना आपका एड्रेस क्या है। तो यदि आप एड्रेस पढ़ेंगे तो उसका मतलब होता है पता, और किसी को एड्रेस करना यानी होता है भाषण देना। जैसे प्रधानमंत्री हमारे लाल किला से भाषण देते हैं ना, तो उसे हम क्या बोलेंगे, संबोधित करना, भाषण देना, उसे एड्रेस करना बोलते हैं। तो संबोधित करना एड्रेस, और किसी का पता एड्रेस। तो इसको मैंने इसीलिए डिटेल में बताया कि आखिर मैं समझाना क्या चाहता हूं। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं थोड़े स्पीड से, ए बी सी डी ऐसे चलेंगे। आर्टिकल, आर्टिकल इसका प्रोनाउंसिएशन हिंदी में लिखा हुआ है। यदि आप हिंदी, ऐसे हिंदी का जो ये जो लिपि है इसे आप नहीं जानते, फॉन्ट नहीं जानते हैं, तो आप अपनी जो फ-, भाषा है उसमें लिख लीजिए आर्टिकल ऐसे, ठीक है। आर्टिकल यानी वस्तु भी होता है, कोई चीज को भी आर्टिकल कहते हैं, कोई लेख आर्टिकल लिखते हैं, या उपपद, पद का उपपद, उसे भी आर्टिकल कहा जाता है। ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। बैलेंस, देखिए बैलेंस, बैलेंस का मतलब होता है संतुलन बनाना। बोलते हैं ना कि बैलेंस बनाकर चलो, यानी कि संतुलन बनाओ। और एक बैलेंस यानी होता है तराजू। जैसे हम तराजू तौलते हैं ना, आप लोग पहले देख रहे हैं तराजू में सब्जियां तौलते हैं, आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक वाला आ गया, बट उसे बैलेंस कहा जाता है। दो पलड़ा जिसमें रहता था। और एक बैलेंस यानी क्या होता है शेष, भाई कुछ बैलेंस बचा है क्या, अ, अकाउंट में कितने बैलेंस बचे हैं, उसे भी हम शेष जो बचा हुआ उसे भी बैलेंस कहते हैं। देखिए तीन मीनिंग यहीं पे आपको मिल गया। फिर देखिए बैंक, बैंक यानी क्या होता है तट, किनारा, या फिर बैंक यानी बैंक जहां पे पैसा जमा करते हैं उसे भी बैंक कहते हैं। जैसे बोलते हैं ना, अ, वहां पे जैसे रिवर का बैंक बोल दिया आपने कहा, तो रिवर का बैंक यानी नदी का ये वाला बैंक नहीं, नदी का किनारा होगा, इस टाइप से यूज हम करते हैं। बैंक ऑफ द रिवर ऐसे यूज कर, किए होंगे आपने। बार्क, बार्क यानी छाल, पेड़ की छाल, जो पेड़ होता है उसमें जो छिलका निकलता है उसे भी बार्क कहते हैं। और जो भौंकते हैं, कुत्ता या कोई जानवर भौंक रहा है तो उसे हम बार्क कहते हैं। दोनों का मतलब बार्क होता है। बैट, ठीक है, बैट, बैट का मतलब होता है बल्ला, क्रिकेट का बैट जो हम खेलते हैं। और बैट यानी चमगादड़ भी होता है, जो उल्टा लटके रहता है ना, चमगा, बैटमैन सुने होंगे। और परिषद, हिंदी में परिषद को भी बैट कहा जाता है। आगे देखिए बोर्ड, आपने सुना होगा बोर्ड, तो बोर्ड यानी तख्ता, जो ब्लैक बोर्ड होता है ना, वो ब्लैक बोर्ड, बोर्ड। चढ़ना, बोर्डिंग करना, यानी जैसे हम बोलते हैं ना हवाई जहाज पे चढ़ रहे हैं, शिप पे चढ़ रहे हैं, तो हम बोलते हैं बोर्डिंग का टाइम हो गया, तो वो होता है चढ़ना।
जहाज पर चढ़ना या फिर सवार होना, ये सबका मतलब बोर्ड। बॉयल, बॉयल यानी होता है उबलना, ये तो आप सभी पता है बॉयल। लेकिन जो फुंसी फोड़ा होता है ना शरीर में फोड़ा है ना, उसे भी बॉयल कहा जाता है, जिसके अंदर से गंदगी भरी होती है उस फोड़ा को भी बॉयल कहा जाता है। कैपिटल, कैपिटल यानी होती है राजधानी। जैसे कैपिटल कौन सा है वहाँ, जैसे कि हम छत्तीसगढ़ में रहते हैं तो छत्तीसगढ़ का कैपिटल रायपुर, एमपी का कैपिटल भोपाल, ऐसे ही कैपिटल है राजधानी। कैपिटल यानी पूंजी भी होता है और बड़ा अक्षर को भी कैपिटल कहते हैं, बोलते हैं ना बड़ा एबीसीडी यानी कैपिटल एबीसीडी, स्मॉल एबीसीडी वो कैपिटल, तीन मतलब हो गया। पूंजी यानी जमा पूंजी, पैसा, धन, उसे भी कैपिटल कहा जाता है। फिर देखिए चेस्ट, चेस्ट यानी छाती भी होता है और संदूक भी होता है, इसमें कपड़ा पैसा वैसा संदूक रखते हैं वो भी। सर्कुलर है ना, सर्कुलर यानी गोल, ऐसे सर्कुलर, ये ठीक से गोल नहीं बना। और परिपत्र को भी सर्कुलर कहते हैं, जिसे हम बोलते हैं ना सर्कुलर कर दिया गया तो परिपत्र, उसे भी सर्कुलर कहते हैं। कंडीशन, कंडीशन है स्थिति, अवस्था या फिर शर्त। आपकी कंडीशन अभी कैसी है, आपकी स्थिति हालात कैसे हैं। और एक शर्त, क्या कंडीशन रखोगे आप, कंडीशन रखिए कुछ, आपने ऐसे कंडीशन रख दी यानी आपने शर्त रखा है, वो दोनों मतलब होता है, ठीक है। फिर डेट, डेट यानी एक तो तिथि, दिनांक, कौन सा डेट है, और एक खजूर है ना, लंबे लंबे पेड़ पे खजूर, वो डेट होता है। फिर देखिए डियर, डियर यानी प्रिय या प्यारा, my dear ऐसे बोलते हैं, और महँगा को भी डियर कहा जाता है। ड्रॉप, ड्रॉप यानी बूंद, गिराने को भी ड्रॉप बोलते हैं, है ना, मुझसे ड्रॉप हो गया, गिर गया, गिर पड़ना, या फिर डालना पत्र, यानी कि बोलते हैं ना चिट्ठी को ड्रॉप कर दिया, या किसी को ड्रॉप करना, छोड़ना, डालना, इसे भी ड्रॉप करना बोलते हैं। ड्रॉप का देखिए अलग अलग मतलब निकल गया, क्लियर है। डी में और आगे देखते हैं और क्या है, यहाँ पे है ड्यूटी, क्या लिखा हुआ है, ड्यूटी। तो देखिए ड्यूटी यानी होता है एक तो कर्तव्य, आपका कर्तव्य, आपकी जो <clears throat> आपके जो लाइफ में जो भी जिम्मेदारी होती है, कर्तव्य होता है, उसे ड्यूटी कहते हैं, कर्तव्य का पालन करो। ए ड्यूटी यानी कर, बोलते हैं ना कस्टम ड्यूटी, तो बोलते हैं कि ये ड्यूटी यानी टैक्स, ये वाला ड्यूटी को कर कहा जाता है, हिंदी में कर, टैक्स। एक्सप्रेस, एक्सप्रेस करना यानी क्या, एक्सप्रेस लिखा हुआ है, एक्सप्रेस है प्रकट करना, एक्सप्रेस करना। द्रुतगामी यानी कि द्रुतगामी का मतलब बहुत तेज है, बोला ना कि एक्सप्रेस ट्रेन है, यानी कि बहुत तेज चलने वाला, उसे भी एक्सप्रेस कहते हैं। स्पष्ट, स्पष्ट करना किस चीज को, एक्सप्रेस करना, तो ये सब का मतलब एक्सप्रेस होता है। फैन, फैन का प्रशंसक और पंखा, पंखा तो आप सभी को पता है, और प्रशंसक यानी बोलते हैं ना मैं उसका बहुत बड़ा फैन हूँ, सचिन तेंदुलकर का, रोहित शर्मा का, या फिर वो बहुत सारे हीरो के प्रशंसक होते हैं, तो उसे हम है ना फैन बोलते हैं। हम तो स्वामी विवेकानंद जी के फैन हैं और बहुत सारे ऐसे महापुरुष हैं, उनका फैन होना चाहिए। ये सब तो खैर सबकी अलग अलग पसंद है। फास्ट, फास्ट यानी क्या होता है, तेज। और उपवास रहने को भी फास्ट कहते हैं कि अरे आज उपवास हूँ, यानी कि जो रोजा वगैरह रखते हैं ना, वो भी उपवास को आज मेरा फास्ट है। और एक घनिष्ठ, मेरा फास्ट फ्रेंड है, बहुत घनिष्ठ, बहुत ही गहरा। देखिए फास्ट का अलग अलग मतलब पता चलिए आपको। फाइन, फाइन यानी होता है उत्तम, बहुत बढ़िया है, बढ़िया, उत्तम। जुर्माना, अरे फाइन लग गया भैया, आज मुझे सिग्नल तोड़ दिया तो जुर्माना को फाइन लग गया। और बहुत बढ़िया फाइन वर्क है, बहुत अच्छा काम हुआ है। फ्लाई, फ्लाई यानी उड़ना या फिर उड़ाना, दोनों फ्लाई हो गया। और मक्खी को भी मेरे ख्याल से फ्लाई कहते हैं, है ना, मक्खी जो आता है, वैसे तो उसे अलग अलग नाम से जानते हैं। फिर देखिए फाउंड, फाउंड यानी फाइंड का सेकंड फॉर्म, फाउंड यानी पाया, स्थापित करना, फाउंडेशन जो रखते हैं ना वो होता है, और ये दोनों उसका मीनिंग हो गया। फ्री, फ्री यानी स्वतंत्र या फिर मुफ्त, फ्री यानी किसी को आजाद कर देना, स्वतंत्र कर देना, और मुफ्त यानी फ्री में मिलने वाली चीजें, अरे फ्री में मिल रहा है, मुफ्त में मिल रहा है, उसे फ्री कहते हैं, बिना पैसे के। फंक्शन, फंक्शन यानी समारोह या फिर कार्य करना। फंक्शन कोई भी शादी विवाह का फंक्शन समारोह होता है, कार्य करना, भाई कैसे कैसे क्या क्या फंक्शन है आपके मोबाइल में, वो फंक्शन है ना। फिर देखिए जनरल, जनरल यानी सामान्य। उच्च, देखिए बोले सामान्य उच्च दोनों कैसे होगा, सामान्य यानी जैसे जनरल कास्ट बोल देते हैं ना सामान्य जाति के, वैसे उच्च यानी जनरल मैनेजर, यानी कि बड़े पोस्ट वाले को भी जनरल कहा, उसके सामने जनरल जोड़ा जाता है। फिर ग्रेव, ग्रेव का मतलब होता है कब्र, और ग्रेव यानी गंभीर, बहुत ही सीरियस को भी ग्रेव कहा जाता है। ग्रेज, ग्रेज यानी क्या होता है, चरना, जो गाय और बकरी घास वगैरह चरते हैं उसे ग्रेज कहते हैं, और खरोचने को, ऐसे खरोचने को भी ग्रेज कहा जाता है। ग्रॉस, ग्रॉस यानी होता है बारह दर्जन, एक दर्जन का बारह दर्जन तो ग्रॉस बोलते हैं। कुल, ग्रॉस प्रॉफिट कितना हुआ उसे कुल, है ना। और अशिष्ट को भी यानी जो बदतमीज टाइप से रहते उसे भी ग्रॉस कहा जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं इसके बाद। फिर है हैंग, हैंग यानी क्या होता है, लटकाना, और फांसी लगाना को भी हैंग कहते हैं, जो फांसी पर चढ़ा उसे भी हैंग बोलते हैं। फिर देखिए कभी ऐसे कदम नहीं उठाना चाहिए। फिर देखिए इंप्लीमेंट, इंप्लीमेंट यानी क्या होता है, यंत्र, औजार, कार्यान्वित करना, ये सब इसका मतलब होता है इंप्लीमेंट करना, ठीक है, इंप्लीमेंट। तो इसके बाद किसी चीज को इंप्लीमेंट करना, जैसे बोले कि भाई ये ये नियम बनाए हैं हमने, ठीक है, इसे इंप्लीमेंट करेंगे, ऐसे कार्यान्वित करेंगे, ऐसे काम किया जाएगा। इंटरेस्ट, आपने सुना होगा रुचि होना या फिर ब्याज। रुचि यानी अरे मुझे खाना बनाने में इंटरेस्ट है, रुचि है आपको। और इंटरेस्ट यानी ब्याज, अरे भाई कितना इंटरेस्ट में दोगे आप मुझे उधार, या कितना इंटरेस्ट लगेगा, दोनों क्लियर हो गया। काइंड यानी दयालु, जो बोलते हैं ना दया करने वाला। और काइंड यानी प्रकार, अरे बहुत मेनी काइंड्स ऑफ ट्रीज, बहुत प्रकार, प्रकार के पेड़, तो बहुत सारे प्रकार, तो वहां पे काइंड यानी प्रकार होता है। और एक काइंड यानी दयालु, जिसमें दया भावना हो। काइट, काइट यानी पतंग, उड़ाते हैं जो पतंग। और एक चील, चील जो बाज चील है ना, उस टाइप से चील जो होता है उसे काइट कहते हैं। बाज को तो ईगल कहते हैं मेरे ख्याल से, वल्चर, गिद्ध, ऐसे अलग अलग नाम रहता है, आप देखेंगे। लीड, लीड यानी नेतृत्व करना, अगुवाई करना। और लीड यानी होता है सीसा, जिसे हम लेड कहते हैं। लीड स्पेलिंग यही रहता है, लेकिन लीड यानी नेतृत्व करना, अगुवाई करना, बोलता है लीड करना किसी काम का। लेकिन ये सीसा जो होता है एक, मेरे ख्याल से उसे तत्व धातु क्या बोले आप लोग जानते हैं, उसे लेड कहा जाता है, पढ़ते लेड है, ठीक है। फिर देखिए लेफ्ट, लेफ्ट यानी होता है बायां, लेफ्ट राइट लेफ्ट वाला। और एक लीव का सेकंड फॉर्म लेफ्ट, लीव यानी छोड़ना, उसी के साथ लेफ्ट है ना। I left, I left the room, तो मैंने कमरे को छोड़ दिया, छोड़ा, कमरे से चला गया, छोड़ना, तो लीव का सेकंड लेफ्ट, ये भी लेफ्ट होता है। देखिए अलग अलग मीनिंग। लेट, लेट का मतलब क्या होता है, अनुमति देना, है ना। लेट मी गो, मुझे जाने दो, कुछ करना है, अनुमति लेना है किसी, तो लेट का यूज करते हैं। और किराए पर देने को भी लेट कहा जाता है, ऐसा लेट लिखा रहता है, देखेंगे आप वहां पे, ठीक है। फिर लेटर, लेटर यानी अक्षर या फिर पत्र या फिर खत, तो ये, ये तो लेटर आप जानते हैं, चिट्ठी पत्री, और ये अक्षर यानी ए बी सी डी, हाँ लेटर ए लेटर बी, ये दोनों लेटर होते हैं। लाई, लाई यानी होता है लेटना, और झूठ बोलने को भी लाई कहा जाता है, ठीक है। और लेटने का क्या है तीसरा रूप, उसे हम ले लेन, वो अलग चीज है, हमें लाई यानी होता है लेटना, जमीन पर लेटना, लाई। अब देखिए लाइट, लाइट का मतलब होती है रोशनी, वो तो आप सभी को पता है। और हल्का को भी लाइट बोलते हैं, अरे लाइट वेट का शू है, बहुत हल्का है, वो लाइट। और जलाने को भी लाइट बोलते हैं, है ना, लाइट किसी चीज को लाइट जला देना, लाइट करना। फायर आग होता है, लाइट यानी जलाना होता है। बर्न जलाना वो अलग होता है, ये लाइट अलग होता है, ठीक है। आगे देखिए लाइक, लाइक यानी पसंद करना है, आई लाइक यू, मैं आपको पसंद करता हूँ। और लाइक यानी समान, लाइक माई फादर, मेरे पिताजी के जैसे, तुम बिल्कुल मेरे पिताजी के जैसे लिखते हो, you look like my father, ऐसे। फिर सरीखा, ये भी वही होता है, तरीका सरीखा उसके जैसे, ठीक है। नेक्स्ट है लॉन्ग, लॉन्ग यानी लंबा, दीर्घ बहुत बड़ा, इच्छा होना उसे भी लॉन्ग कहते हैं, और चाहना इसे भी लॉन्ग कहा जाता है। मैच, मैच यानी मुकाबला या फिर समान होना, अरे ये तो मैच कर रहा है उससे, हम दोनों का ड्रेस मैच कर रहा है, ये वाला मैच है ना एक जैसे होना, ठीक है। दिया सलाई, मैच बॉक्स बोलते हैं, माचिस दिया सलाई उसे मैच बॉक्स कहते हैं, तो ये वाला ही मैच, मैच का यूज होता है। मैच बॉक्स उसका डब्बा हो गया डिबिया, लेकिन अंदर जो रहता है दिया सलाई माचिस उसे मैच कहते हैं, मैच बॉक्स तभी उसका नाम है। मैनुअल, मैनुअल यानी हाथ से किया हुआ या फिर निर्देशिका, ऐसे मैनुअल रहता है ना भाई, वो आपके मोबाइल के अंदर मैनुअल मिल जाएगा आपको, कैसे कैसे यूज़ करना है, कैसे कैसे फिट करना, वो मैनुअल निर्देशिका हिंदी में जिसे कहते हैं। और एक मैनुअल यानी हाथ से किया गया, ऑटोमेटिक का मैनुअल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए कितनी मतलब इंपॉर्टेंट जानकारी आपको मिले। माइन, माइन यानी मेरा, माई का माइन हो जाता है मेरा, है ना, ऐसे यू आर माइन, तुम मेरे हो, तो माइन मेरा, मेरे। और एक खदान होता है, जैसे अलग अलग माइन होता है, जहाँ पे माइन में खुदाई होती है, वो खदान, माइन। फिर देखिए माइन्यूट, माइन्यूट यानी होता है सूक्ष्म, बहुत ही माइन्यूटली परीक्षण करना। और मिनट को भी माइन्यूट कहते हैं, प्रति मिनट क्षण क्षण उसे माइन्यूट। मोल, मोल यानी तिल होता है, जो काले कलर का ऐसे तिल होता है ना, मस्सा तिल, उसे मोल कहा जाता है। और छछुंदर, चूहे के जैसे रहता है, जो छछुंदर जिसे दिखाई नहीं देता है बोलते हैं हम लोग, वो मोल, उसे भी मोल कहा जाता है। मोल्ड, मोल्ड यानी होता है सांचा, सांचे में ढालना है। फिर फफूंदी, फफूंद लग जाता है ना ब्रेड वगैरह में, आपने देखा होगा, उसे भी मोल्ड कहा जाता है। और सांचा बनाना, जैसे गणेश भगवान का अलग अलग उसका मोल्ड सांचे में डालते हैं, उसे मोल्ड कहते हैं। मम्मी, मम्मी यानी एक तो माँ होता है, वैसे तो इंग्लिश में ऐसे मदर, माँ, मम्मी दोनों बोल देते हैं। और रसायनों द्वारा संभाल कर रखा गया शव, तो ये क्या है, पिरामिड में आपने देखा होगा, पिरामिड के अंदर मम्मी रखे गए, मूवी भी जो बना वो वाला मम्मी भी होता है और माँ भी होती है। नेल, नेल यानी होता है नाखून, और कील, जो हम लोग कील बोलते हैं ना, हथौड़ी से ठोकते हैं, वो कील को भी नेल कहा जाता है। नेट, नेट यानी जाला, जो जाल लगाते हैं, नेट बिछाते हैं, जाल। वास्तविक यानी इसका नेट, नेट रेट क्या है, नेट कीमत क्या, नेटवर्थ बोलते हैं ना, तो वास्तविक कीमत, नेटवर्थ। असली, देखिए लिखा हुआ है इसे नेट प्रॉफिट, ये सब मतलब होता है इसका। फिर नॉवेल, नॉवेल का मतलब क्या होता है, उपन्यास। नवीन, नया, अपूर्व, जो इससे पहले ना अपूर्व, नॉवेल। ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यानी ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, ऑब्जेक्ट वस्तु, उसे भी ऑब्जेक्ट कहते हैं, मतलब ना सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट बताता हूँ, वस्तु होता है। ऑब्जेक्ट यानी आपत्ति करना, हाँ मुझे ऑब्जेक्ट बोलते हैं, आई ऑब्जेक्ट यू नो, मतलब ऑब्जेक्ट, आपत्ति करना, ऑब्जेक्शन, उसे ऑब्जेक्ट कहते हैं। ऑड, ऑड यानी अजीब, अरे बड़ा ऑड लगा यार मुझे उसके साथ जाना, ऑड अजीब। विषम, सम विषम जैसे तीन छह नौ, ये ऑड हो गया, ऑड। फिर अनियमित, जो नियमित ना हो उसे ऑड कहते हैं। आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग मतलब एकदम अच्छा, या फिर बकाया, कोई बच गया आपके आउटस्टैंडिंग कितना है, मेरे ख्याल से कॉमर्स वाले ये सब जान, ज्यादा जानते होंगे। फिर यहाँ पे लिखा है अफेंस, अफेंस यानी अपराध, जुर्म को अफेंस कहते हैं, या फिर आक्रमण करने को भी अफेंस कहते हैं। पार्क यानी उद्यान, बगीचा, या फिर गाड़ी खड़े करने की जगह पार्किंग बोलते हैं ना, पार्क। तो एक पार्क बगीचा हो गया, फूल पौधे यहाँ पे रहते हैं, और एक पार्क गाड़ी पार्क करने की जगह, तो वहां पे तो रहता नहीं भैया आपका गाड़ी मोटर सब, मतलब वहां तो गाड़ी रखने की जगह पार्क कहते हैं, तभी पार्किंग नाम पड़ा है। पार्शल, पार्शल यानी आंशिक, बहुत छोटे रूप, पार्शल रूप से। पक्षपाती, आप पार्शल हो रहे हो, आप उसका पक्ष ले रहे हो, उसका है ना, उसका आप पक्षपात कर रहे हो, मतलब उसका, उसके, उसका पक्ष ले रहे हो, उसे पार्शल होना बोलते हैं, किसी एक का साथ देना। फिर देखिए पेशेंट है ना, पेशेंट यानी मरीज या फिर सहनशील, पेशेंट यानी भी सहनशील होना, हाँ भाई सहन, सहना बहुत चीज को, बहुत पेशेंट है तुम में, वो पेशेंस।
प्लांट, प्लांट यानी पौधा, वनस्पति या फिर संयंत्र, जो बड़े बड़े कारखाने होते हैं उसे भी प्लांट कहा जाता है। जैसे हमारे तरफ बीएसपी है, भिलाई स्टील प्लांट, प्लांट संयंत्र, और पौधा या फिर वनस्पति को भी प्लांट कहा जाता है। प्लॉट, प्लॉट यानी जमीन का टुकड़ा या फिर कथानक नाटक का हिस्सा को भी प्लॉट कहा जाता है। और एक होता है षड्यंत्र, यहाँ पे लिखा है षड्यंत्र, बोलते हैं प्लॉटिंग, प्लानिंग, प्लॉटिंग करना, षड्यंत्र रचना कि कैसे इसे क्या किया जाए, वो सब प्लॉट। पोस्ट, डाक, पद या फिर खंबा, डाक पोस्ट आपने सुना होगा। पद, आप कौन से पोस्ट में हैं, अभी मैं टीचर हूं, मैं प्रिंसिपल हूं, तो पोस्ट। और एक पोस्ट खंबा, खंबे को भी पोस्ट का, पोल पोस्ट ये होता है। प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट यानी होता है तत्काल, तुरंत, और उकसाना, किसी को उकसाने को भी प्रॉम्प्ट कहते हैं। पल्स, पल्स यानी होता है नब्ज, ऐसे ये, ये नब्ज होता है ना, ये दिख रहा है ऐसे पल्स। और एक पल्स होता है दाल, जो हम खाते हैं, कोई भी दाल को पल्स कहा जाता है, ग्राम यानी भी दाल होता है, ठीक है। फिर देखिए रेस, रेस यानी होता है दौड़। कुल, वंश, उसे भी रेस कहा जाता है, जो वंश हमारे आते हैं उसे भी रेस कहा जाता है। रीजन, रीजन यानी कारण, क्या, कौन सा रीजन, अभी क्या कारण है आपका, क्यों लेट आए। तर्क शक्ति और तर्क करना, उसे भी रीजन बोलते हैं। किसी से बात का अच्छा जवाब देना, तर्क लगाना, उसे भी रीजन कहते हैं। रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट यानी प्रतिबिंबित करना, किसी का जैसे आईने में देख रहे हो तो रिफ्लेक्शन आ रहा है, या फिर विचार करने को भी रिफ्लेक्ट करना बोलते हैं, ठीक है। रिफ्यूज, रिफ्यूज यानी होता है अस्वीकार करना, मना कर देना, और कूड़ा करकट को भी रिफ्यूज कहा जाता है। रेस्ट, आराम करना, आराम। और द रेस्ट यानी होता है बाकी की चीजें, द रेस्ट ऑफ हिस्ट्री, बाकी इतिहास बन गया, तो वो बाकी शेष को भी रेस्ट कहते हैं। रेवोल्यूशन, ठीक है, रेवोल्यूशन यानी होता है क्रांति आना, परिभ्रमण करना, उसे रेवोल्यूशन कहते हैं। रिंग, रिंग यानी बजना, बजाना या फिर अंगूठी, एक तो रिंग पहनने वाली अंगूठी होती है इस टाइप की, और एक रिंग जो घंटी बजाते हैं रिंग वो। रॉक, रॉक यानी पत्थर, हिलाने को भी रॉक कहा जाता है। एक आधुनिक संगीत, रॉक बैंड जो है उसे भी हम क्या कहते हैं, रॉक कहते हैं। आजकल चलता है रॉक, आपने सुना होगा, नया आजकल का संगीत। रोज, रोज यानी गुलाब का फूल या राइज का दूसरा, राइज यानी क्या होता है, उगना, बढ़ना, उसे राइज कहते हैं। तो rose, the sunrise, the east ऐसे बोलते हैं ना, वैसे उसका सेकंड फॉर्म रोज होता है। रंग, रंग यानी होता है रिंग का तीसरा रूप, रिंग, रैंग, रंग, है ना। और सीढ़ी के डंडे को भी रंग कहा जाता है। चलिए थोड़ा सा और बचिए, आर तक आ गए, एस टी है ना, यू जेड तक के हो जाएगा। फिर होता है सैक, सैक का मतलब होता है बोरा या फिर बोरी, जिसमें हम चावल वगैरह रखते हैं और बहुत सारे सामान। काम से निकाल देने को भी सैक बोलते हैं, अरे काम से निकाल दिया नौकरी से, वो भी हम सैक बोलते हैं, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। सेफ, सेफ यानी होता है सुरक्षित, और तिजोरी को भी सेफ कहा जाता है, है ना। अरे आज मैं सेफ था, मैं सेफ हो गया, मैं बच गया। और एक जिसमें पैसा सर तो उसे भी सेफ कहा जाता है। सैंक्शन, सैंक्शन यानी स्वीकृति देना या किसी को सजा देना, दंड देने को भी सैंक्शन कहा जाता है।
अरे मेरा काम अटका हुआ है, सैंक्शन नहीं हो रहा है, स्वीकृति नहीं मिल रही है, परमिशन मिल जाना समझ लीजिए। सॉ, सॉ यानी आरा, जो लकड़ी काटते हैं ना आरा बड़ा, उसे आरा या आरी को सॉ कहते हैं। और सी का second form see saw seen, see saw seen, तो सेकंड फॉर्म को भी सॉ कहा जाता है, देखा ऐसे, ठीक है। सिंक, सिंक यानी क्या होता है डूबना या डुबाना को सिंक बोलते हैं। खोदना, कुआँ आदि खोदते हैं उसे भी सिंक कह-, कहते हैं, ठीक है, क्लियर है। और देखिए उसके बाद स्लाइट, स्लाइट यानी होता है दुबला, कमजोर को भी स्लाइट कहते हैं। किंचित यानी बहुत कम, उसे भी स्लाइट। नगण्य यानी बहुत ही कम, उसे या अपमान करने को भी स्लाइट कहा जाता है। स्लिप, स्लिप यानी होता है फिसलना, खिसक जाना, या फिर पर्ची, भैया मेरी स्लिप कहाँ है, गाड़ी की जो पर्ची है स्लिप कहाँ है, तो वो भी स्लिप होता है। चीट वही है स्लिप, ठीक है। सेकंड, सेकंड यानी दूसरा, फर्स्ट सेकंड, मैं पहला हूं तो दूसरा है, ठीक है। क्षण, क्षण यानी है ना बोलते हैं सेकंड, जैसे हम बोलते हैं ना वो, अ, मिनट सेकंड, ये वाला भी सेकंड, एक सेकंड के लिए ऐसे हो गया, कुछ क्षण के लिए वो सेकंड। सेट, सेट यानी होता है स-, संच, डूबना, निश्चित करना, किसी चीज को सेट करना, या सनसेट होता है ना, ये वाला सेट, डूबना, अस्त होना। सॉइल, सॉइल यानी होता है मिट्टी या फिर मैला करना को हम सॉइल कहते हैं। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन यानी हल या फिर घोल को सॉल्यूशन कहते हैं। बोलते हैं ना किसी इस सवाल का सॉल्यूशन क्या होगा, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकालिए। और घोल, अरे भाई सॉल्यूशन तो तैयार करो, घोल तैयार करो। स्पेल, स्पेल यानी होता है स्पेलिंग लिखना, और मंत्र या जादू टोने को भी स्पेल बोलते हैं, क्लियर है। स्पोक, स्पोक यानी स्पीक का सेकंड में speak, speak spoke spoken, spoke second form, बोला ऐसे। और पहिए का जो पहिए जैसे टायर हो, सॉरी चक्का होता है, पहिया हमारे साइकिल में उसमें ऐसे लकड़ी लंबे लंबे रॉड रहते हैं ना, उसे भी स्पोक कहा जाता है, आप सुने होंगे। स्प्रिंग, बसंत ऋतु को स्प्रिंग कहते हैं, जैसे कि विंटर है ना, समर, वैसे स्प्रिंग को बसंत ऋतु कहते हैं। झरना को भी स्प्रिंग कहा जाता है। और स्प्रिंग यानी स्प्रिंग जो गाड़ियों में लगी रहती है, उछलना, उसे भी स्प्रिंग कहते हैं। स्टाफ, कर्मचारी वर्ग, डंडा को भी स्टाफ कहते हैं, छड़ी को भी स्टाफ कहा जाता है। स्टेज, मंच, रंगमंच या फिर चरण, कौन से स्टेज में पहुँचे हो, कौन से चरण में पहुँचे, ये भी स्टेज होता है, ठीक है। अब लास्ट स्टेज में है, आखिरी चरण में, यानी आखिरी समय आ गया, वो भी स्टेज। स्टर्न यानी गंभीर सख्त, जहाज नाव का पीछा भाग, पिछले भाग को स्टर्न कहते हैं। स्टिक यानी होती है छड़ी, डंडा, लाठी या फिर चिपकाना, किसी को स्टिक कर देना, बोले स्टिकर चिपकाने वाला। स्टिल, स्तब्ध रह जाना, अभी तक, स्टिल।
स्ट्रिप, पट्टी, स्ट्रिप बोलते हैं। उतारने को भी स्ट्रिप बोलते हैं, कपड़े उतारने को भी स्ट्रिप कहा जाता है। स्टफ, पदार्थ, ठूस कर भरना किसी, स्टफिंग बोलते हैं ना, आपने सुना होगा जब वो क्या आता है, को कुकिंग वाला शो आता है, उसमें बोलते हैं स्टफिंग डालना। तो जैसे कचौड़ी के अंदर स्टफिंग डाल रहे हैं, आलू के पराठे में आलू की स्टफिंग डाल रहे हैं, भरते हैं, उसे हम स्टफ करना बोलते हैं। फिर सब्सटेंस, सब्सटेंस यानी पदार्थ, द्रव्य, तत्व, सार, सब्सटेंस कहा जाता है। स्वालो, निगलना किसी चीज को, और एक पक्षी का नाम को भी, एक पक्षी का भी नाम हिंदी में अबाबिल कुछ है शायद, उसे भी स्वालो कहा जाता है। टैप, टैप यानी नल की टोटी को टैप कहते हैं, नल को, ठीक है, नल को भी थपकी देना, पीठ टैप करना, किसी के पीठ थपथपाना, उसे भी टैप, थपकी देना, ऐसे बोलते हैं नींद सुलाने के लिए। टीयर, आंसू, और फाड़ना, उसे हम टेयर पढ़ते हैं, टेयर, टेयर, ऐसे एक्चुअली हम टेयर पढ़ते हैं, टेयर, टेयर, फाड़ना किसी चीज को, और टीयर यानी आंसू। टेम्पल यानी मंदिर या फिर कनपट्टी को भी टेम्पल कहते हैं। टेंस, तना हुआ, बेचैन, व्यग्र, काल, टेंस वो काल, present tense, past tense, future tense, वो टेंस वाला हो गया। व्यग्र, बेचैन हो जाना, उसे टेंस कहते हैं, बहुत टेंशन में हूँ। और तना हुआ कोई चीज बिल्कुल टेंस अवस्था में है, उसे भी हम टेंस कहते हैं, तने हुए अवस्था में, ठीक है। स्वेयर, स्वेयर यानी होता है कसम, I swear you, मैं तुम्हारी कसम खाता हूँ, और गाली देने को भी स्वेयर कहते हैं। टेबल, मेज, तालिका जिसमें लिखते हैं, और एक टेबल यानी पहाड़, अभी तीन तक के टेबल, नौ तक के टेबल, पंद्रह तक के टेबल। ट्रेन यानी रेलगाड़ी या फिर प्रशिक्षण देना, किसी को ट्रेनिंग देना, वो भी ट्रेन होता है। और एक ट्रेन यानी होता है रेलगाड़ी। लास्ट तीन चार बचे हैं बस, अब आ गया, हाँ ये लास्ट है, इतना ही बस है। ट्रीट, ट्रीट यानी होता है बर्ताव करना किसी के साथ, तुम मेरे साथ कैसे ट्रीट कर रहे हो। चिकित्सा करना, ट्रीटमेंट करना, किसी का इलाज करना। फिर, फिर वैसी आ गया, देखिए ट्रीटमेंट, बर्ताव, चिकित्सा दोनों वैसी है। ट्रंक, ट्रंक यानी होता है पेड़ का तना, जैसे ये पेड़ है, ये ट्री है, तो ये मोटा भाग जो होता है ना पेड़ का, ये वाला भाग, इसे हम ट्रंक कहते हैं, ठीक है। हाथी की सूंड को भी ट्रंक कहा जाता है। बक्सा, जैसे संदूक बक्सा होता है ना, उसे भी ट्रंक कहा जाता है। हमारे घर में बड़ा बड़ा बक्सा होता था ना, संदूक, उसे भी ट्रंक कहते हैं। वॉच, वॉच यानी देखना, ध्यान से देखना, नजर रखना है, I am watching you, मैं तुम नजर रख रहा हूँ। घड़ी को भी वॉच कहते हैं, भी आपने जानते हैं। विंड यानी हवा, लपेटने को भी वाइंड कहते हैं, वाइंड, लेकिन लिखते ऐसे ही हैं। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म यानी एक समान या फिर वर्दी, उसे हम यूनिफॉर्म कहते हैं। फिर अपराइट, अपराइट यानी ईमानदार होना, सच्चा होना, या फिर सीधा या फिर खड़ा होना, सीधा खड़ा होने को भी अपराइट बोलते हैं। अटर, अटर यानी उच्चारण करना या फिर पूरा करना, उसे हम अटर कहते हैं। वुंड, वुंड यानी होता है घाव या फिर जख्म, और जो वाइंड का सेकेंड फॉर्म भी वुंड होता है। खैर ये दोनों मेन है, घाव या फिर जख्म। तो देखिए ए टू डब्ल्यू यहाँ पे आपको पूरे ऐसे वर्ड आज आपको मिल गए।
जिसका यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन भी लिखा हुआ है और मैंने बोला भी है, उसे आप अपने शब्दों में लिख लेंगे और उसकी इतनी सारी मीनिंग अब आप कंफ्यूज नहीं होंगे, आपको ध्यान रहेगा कि अच्छा इसका ये भी मतलब होता है, वो भी मतलब होता है, तो इससे आसान होता है। एक ही मीनिंग बताऊंगा तो अगले बार आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो देखिए इस टाइप के वर्ड से आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। यदि थोड़ी भी आज की क्लास पसंद आई हो, ऐसी और भी क्लासेस चाहिए तो प्लीज़ लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, VISHNU A.T.P search करेंगे और वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। आराम से डाउनलोड कीजिए और आराम से रा-, याद भी कर सकते हैं, बार बार प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।